Japanese language सीखने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है? देखिए अभी रिसेंटली मैं एक Japanese कंपनी में Japanese पढ़ा रहा था एम्प्लॉयज़ को, तो मैंने उनसे पूछा कि Japanese सीखने के लिए, उन्होंने थोड़ी सी Japanese मुझसे सीखी, तो मैंने पूछा कि Japanese सीखने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है? तो किसी ने मुझे जवाब दिया टेक्निक ज़रूरी है, हार्डवर्क ज़रूरी है, डिसिप्लिन ज़रूरी है, या डेडिकेशन ज़रूरी है, मेहनत करना ज़रूरी है। तो मैंने कहा नहीं, Japanese सीखने के लिए एक ऐसी चीज़ की ज़रूरत है जिसको करने से ये सब अपने आप आ जाएगा। डिसिप्लिन, डेडिकेशन, हार्डवर्क, मेहनत, सब कुछ अपने आप आ जाएगा। ऐसी कौन सी चीज़ है? तो मैंने एक हिंट दिया कि हिंट के तौर पे आप समझ सकते हैं कि ये वो चीज़ है जो करनी बड़ी आसान है, बहुत आसान है। आप डेली करते हैं, आपने कई बार किया भी हुआ है, आज भी आप कर रहे हैं। जैसे अगर मैं अपना एग्जांपल दूं तो जब मबुशो स्कॉलरशिप थी, यानी कि जो मैक्स्ट की जो स्कॉलरशिप होती है जिसमें फ्री ऑफ कॉस्ट आप Japan ट्रैवल करते हैं, Japan में एक साल पढ़ते हैं, सब कुछ फीस वगैरह वो प्रोड्यूस करते हैं, आपको कुछ भी पे नहीं करना होता। तो उस समय वो मेरी सबसे बड़ी मोटिवेशन थी और उस समय इसी चीज़ को फॉलो किया मैंने, इसी चीज़ को मैंने अपने अंदर जनरेट किया, तभी मैं उस चीज़ को सक्सेसफुली कर पाया। और फिर जब मैं Japan गया तो वो चीज़ और बढ़ती गई। तो वो क्या चीज़ हो सकती है, आप अगर अभी तक नहीं सोच पाए तो मैं एक और हिंट आपको देता हूँ। देखिए, ये चीज़ करने में बल्कि आपको मज़ा आता है, ये चीज़ करने में बल्कि आपको आ, मन करता है कि मैं करूँ। आ, मैं भी उसको बार बार करता हूँ, बार बार उसी के बारे में सोचता हूँ, बार बार प्रयास करता हूँ, मैं भी उसको बार बार याद करता हूँ, दिन रात उसी के बारे में सोचता हूँ और वही चीज़ मुझे Japanese language या फिर कोई भी और चीज़ हो उसको करने में मुझे सक्सेसफुल बनाती है। और उस चीज़ का नाम है लव। हाँ जी, लव। लव का मतलब है Japanese language से अगर आप लव करते हैं तो वो कितनी भी मुश्किल हो, कितनी भी हार्डवर्क उसमें लगे, कितना भी डेडिकेशन मेहनत आपको करनी पड़े, आप करेंगे। और ये क्यों मैंने बोला कि हम डेली करते हैं, हम हर बार करते हैं। देखिए, मम्मी पापा, ब्रदर सिस्टर्स सबसे हम लव करते हैं तो उनके लिए हमें कुछ भी करना पड़े तो हम करते हैं। अगर हमें मन कर रहा है उनके लिए हम ये करते हैं, जैसे उनको कोई गिफ्ट देते हैं या उनके लिए बर्थडे आ रहा है, बर्थडे प्रेजेंट के लिए हम ये ये प्रिपरेशन करते हैं, तो वो आप हार्डवर्क, डेडिकेशन, मेहनत सब कुछ आ जाता है, प्लानिंग भी हो जाती है और उसको आप सक्सेसफुली आप सबसे बढ़िया कर पाएंगे क्योंकि आपके मम्मी पापा हैं, आपके भाई बहन हैं, और कोई नहीं कर पाएगा। ठीक है, इसी तरह से Japanese language को आप अपना आ, आ, मतलब अगर मैं एक और एग्जांपल दूं तो आप अपनी गर्लफ्रेंड समझिए। अगर आप ऐसा समझते हैं कि थोड़ी सी मुश्किल है, थोड़ी सी समझने में परेशानी है, लेकिन मैं थोड़ा तालमेल बिठा के, थोड़ा बैलेंस बना के अगर मैं चलूँगा तो इस तरह से मैं उसके साथ रह सकता हूँ। थोड़ा मुझे उसको समझना पड़ेगा, थोड़ा उसको समझाना पड़ेगा, थोड़ा कभी-कभी वो नाराज़ होगी तो मैं उसको मनाऊँगा। ठीक है, तो इस तरह से अगर आप चलें Japanese language के साथ। और सच में आपके साथ ऐसा होगा कि शुरू में जैसे आपको लगेगा कि अरे यार ये तो बड़ी टफ है, थोड़ा सा मुझे लेवल अपना हाई करना पड़ेगा, थोड़ा सा और दिमाग लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा और दिल से इसको चाहना पड़ेगा, तभी मैं इससे सक्सेसफुली मतलब इसके साथ आगे आगे बढ़ सकता हूँ। और फिर आपको बहुत अच्छे रिवॉर्ड्स, बहुत अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे। मैंने कई सारे videos बनाए कि Japanese language करके क्या क्या फ़ायदे होते हैं, किस तरह से आप अपना कैरियर बना सकते हैं, किस तरह से बहुत अच्छी जॉब ले सकते हैं। प्लीज़ बिलीव मी, मेरे पास आज भी ऐसे स्टूडेंट्स आते हैं, जैसे मैंने N टू या एन वन की जब मैं ट्रेनिंग देता हूँ तो वो बड़ी बड़ी कंपनीज में एम डी लेवल तक के स्टूडेंट्स हैं, लेकिन उनको Japanese language, खैर उनके साथ तो अलग प्रॉब्लम है कि उनको पढ़ने का टाइम नहीं मिलता। अगर आपके पास पढ़ने का टाइम है तो आप ये चीज़ पहले जगाइए अपने अंदर, इस चीज़ की प्रैक्टिस करिए, लव को प्रैक्टिस करिए। Japanese language के साथ अगर आपको लगाव हो गया, अगर आपको मोटिवेशन इतनी मिल गई कि इतना अच्छा मैं करियर बना सकता हूँ, करियर के ऊपर तो बहुत सारा, बहुत लंबा भाषण है, मैंने कई सारे videos बनाए हैं इसके ऊपर, कई बार मैंने डिवाइड कर करके भी बताया कि Japanese language को यूज़ करके आप अपनी जॉब को, एग्जिस्टिंग जॉब को भी अच्छा कर सकते हैं, या फिर आप नई जॉब ले सकते हैं, या फिर अगर आपका कोई और करियर बना हुआ है तो उसमें एडिशन करके आप Japanese language की आगे बढ़ सकते हैं। कई बार मैंने बता, तो उनको भी आप देखिए, उससे आपको बहुत बहुत मोटिवेशन और लव अपने आप जनरेट हो जाएगा। तब Japanese language आपके लिए बहुत आसान हो जाएगी। आपको लगेगा ये तो मेरा रोज़ का काम है, अगर थोड़ा बहुत मुश्किल या थोड़ा बहुत हार्ड वर्क मुझे करना भी पड़ रहा है तो मैं डेली करता हूँ, उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और Japanese language को एक शेड्यूल से पढ़ना बहुत ज़रूरी है। बेसिक लैंग्वेज का प्रॉपर एक स्ट्रक्चर होना चाहिए, इंटरमीडिएट लैंग्वेज का स्ट्रक्चर होना चाहिए, इसी तरह से एडवांस लैंग्वेज में भी आपको स्ट्रक्चर पता हो, स्ट्रक्चर पूरा बना हुआ हो, कोर्स उसमें इस तरह से डिवाइडेड हो कि डेली मुझे इतना इतना ही करना है, एक एक क्लास करनी है, ऐसे ऐसे करना है, तो आप बड़े आराम से Japanese language को बहुत ही शॉर्ट टाइम में सीख सकते हैं। और ये सब मिलेगा कहाँ पर? nihongomax डॉट कॉम पर। अगर आपने देखा है या सॉरी अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप जाकर देख सकते हैं। शुरू की इनिशियल क्लासेस आप फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकते हैं और कॉस्ट भी बहुत कम है, अराउंड टेन डॉलर्स में आपको आ, मतलब आप उस कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं। और हिंदी में जिस तरह से मैं आपको मोटिवेट करके समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, मैंने Japanese language को डिटेल में एक्सप्लेन किया है, उसके सभी एक्सप्रेशन को, जैसे पॉजिटिव, पैसिव, ये सब क्या फॉर्म्स होती हैं, किस तरह से इनके एग्जांपल्स हम खुद भी बना सकते हैं और इसका हिंदी में मीनिंग क्या होता है, कहाँ कहाँ बच्चे गलतियाँ कर देते हैं, क्या क्या techniques गलत हो जाती हैं, सब कुछ सब कुछ आपको उसके ऊपर मिल जाएगा। JLPT Japanese language proficiency test की प्रिपरेशन के लिए बेस्ट वेबसाइट है nihongomax डॉट कॉम।